Hello everyone, welcome to activity wallet. आज मैं आप सबके साथ कुछ बुक्स शेयर करने वाली हूँ जो मैं यूज़ करती हूँ अपने बेटे को फोनिक्स सिखाने के लिए, reading, general knowledge, Hindi and math सिखाने के लिए। स्कूल बुक्स के अलावा कुछ और अच्छी बुक्स हैं जो आप अपने Grade-1 and Grade-2 kids के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये सभी बुक्स विद वर्कशीट ये बुक्स आपको मिलेंगी। आप इन बुक्स को किड्स के साथ हॉलीडेज़ में, वीकेंड्स में या जब उनकी विंटर वेकेशन या समर वेकेशंस होती हैं उस टाइम आप यूज़ कर सकते हैं। उनको इसमें एक्टिविटीज़ दे सकते हैं करने के लिए। किड्स बहुत इंटरेस्ट के साथ ये एक्टिविटीज़ करते हैं। आपको अलग से वर्कशीट्स बनाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी पेरेंट्स ऐसे हैं जो वर्किंग होते हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं होता कि वो वर्कशीट्स बना के रख।
इन बुक्स
में ऑलरेडी बहुत सारी वर्कशीट्स दी हुई हैं जो जस्ट आप अपने बच्चे को दे सकते हैं और बोल सकते हैं कि आपको ये वर्कशीट करनी है। इनमें से टू थ्री बुक्स का ऑलरेडी मैं रिव्यू कर चुकी हूँ जो कि आप मेरे बुक रिव्यू वाले प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। इसके अलावा किसी भी और बुक का आपको फुल रिव्यू चाहिए, फुल डिटेल चाहिए तो मैं आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं डेफिनेटली उस बुक का फुल रिव्यू ज़रूर करूँगी। और इन सभी बुक्स का परचेज लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है तो वहाँ से आप अमेज़ोन से आप ये बुक्स परचेज कर सकते हैं। तो आज हम इन बुक्स का एक क्विक रिव्यू करने वाले हैं। So let's start the video. First book जो है वो है हमारी मेंटल मैथ। मेंटल मैथ की ये बुक है जो क्लास फॉर class-1 के लिए है। ये सेम बुक आपको क्लास 2, क्लास 3, क्लास 4 एंड क्लास फिफ्थ के लिए, 5 के लिए भी आपको मिल जाएगी। ये मेन कोर्स से हटकर बुक है, मीनिंग स्कूल्स में तो बच्चों को ऑलरेडी मेन कोर्स की एक बुक लगाई जाती है कि ये उनकी स्कूल बुक है जो स्कूल के लिए है, जिसमें सारी डिटेल उनको होती है, क्या सिलेबस है क्या नहीं। ये है कि एक एक्टिविटी बुक है जिसमें कि आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़ देख सकते हैं, दे सकते हैं बच्चों को। वर्कशीट्स बनी हुई हैं वो बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं।
ये क्लास
वन की मेंटल मैथ बुक है और ये बुक ओलंपियाड के लिए भी काफ़ी अच्छी है। उसके लिए प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत अच्छी है। और ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अकॉर्डिंग ही बनाई गई है। तो देखते हैं इस बुक में। So mental math for class-1, तो आप देख सकते हैं इसमें इस तरह से वर्कशीट्स दी हुई हैं। जैसे फर्स्ट है मेंटल ड्रिल, ड्रिल 1, तो इसमें ऑब्जेक्ट्स बनाए हुए हैं, नंबर दिए हुए हैं, कितना ऑब्जेक्ट है उससे मैच करना है और नंबर नेम भी दिया गया है उसके साथ भी मैच करना है। इसी तरह है drill 2, drill 3, dash is just before 4, बच्चे को बिफोर आफ्टर पता होना चाहिए तो उसके अकॉर्डिंग ही वो कर सकता है। 8 इज जस्ट आफ्टर डैश, तो बच्चे को फिल करना है। ये मेरे बेटे ने कुछ फिल की हुई है अभी और अभी कुछ हम कर रहे हैं। Put the correct symbol greater than less than के लिए है। ये सभी एक्टिविटीज़ वही हैं जो फर्स्ट क्लास में बच्चे को करवाई जाती हैं। 6 plus 2 equals to 1 more than 7, one, 1 more than 4, 4 more than 2, इस तरह से। तो ये सभी एक्टिविटीज़ ये सब्ट्रैक्शन के लिए हैं। यहाँ पे लेस देन आ गया, प्लस और माइनस की एक्टिविटीज़ हैं, ये भी प्लस की एक्टिविटीज़ है, सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन और एडिशन की activities. Fill the correct number, number name, तो ये बहुत ही अच्छी एक्टिविटीज़, एक्टिविटी बुक है। सबसे बेस्ट चीज़ इसमें आती है टेंस वंस की एक्टिविटीज़ बहुत अच्छी दी हुई हैं। मेरे बेटे ने इसमें से बहुत सी चीज़ें सीखी हैं। टेंस वंस जो प्रॉपर किस तरह से करना है वो इसी में से उसे समझ आया है, इसी में से सीखा है। तो यहाँ पे अबेकस बनाया गया है, अबेकस में यहाँ पे बीट्स फिल करनी है। अगेन प्लस माइनस की एक्टिविटी है, मेंटल मैथ है इसलिए उसे इस तरह से दिया गया है। Twenty three equal to dash plus three, तो ट्वेंटी थ्री करने के लिए हमें थ्री में क्या नंबर ऐड करना पड़ेगा कि वो ट्वेंटी थ्री हो जाए। तो बच्चे को सोचना है और वो यहाँ पे फिल करना है। इसी तरह से ग्रेटर देन लेस देन की नंबर के साथ है और ग्रेटर देन लेस देन यहाँ पे क्वेश्चंस के साथ भी है। तो बहुत ही अच्छी बुक है। ऑलरेडी वर्कशीट्स आपको दी हुई हैं, बच्चे को कॉन्सेप्ट आपको बताना है, क्लियर करना है और देन आप उसे ये वर्कशीट्स दे सकते हैं करने के लिए। नंबर नेम के लिए एक्टिविटीज़ हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन इस तरह से भी दिया गया है, नंबर्स के साथ भी दिया गया है। टेंस वंस अगेन, ये भी टेंस वंस एडिशन के साथ, टेंस वंस सब्ट्रैक्शन के लिए। तो ये बुक है, देख सकते हैं, बहुत अच्छी बुक है। एडिशन सब्ट्रैक्शन के लिए यहाँ पे स्टेटमेंट क्वेश्चंस वाली एक्टिविटीज़ भी हैं, स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, आप उनके साथ भी बच्चे को करवा सकते हैं। क्लॉक से रिलेटेड भी एक्टिविटीज़ हैं, टाइम, मनी, तो ये सभी वही टॉपिक हैं जो क्लास फर्स्ट में बच्चे को करवाए जाते हैं और वही अब यहाँ पे एक एक्टिविटी के फॉर्मेट में दिए गए हैं। इसके लिए बच्चे को रीडिंग आना भी ज़रूरी है, बच्चा क्योंकि क्वेश्चन रीड करेगा तभी वो आंसर दे सकता है। तो ये बुक है mental math for class one. Next book है हमारी संपूर्ण हिंदी मात्रा ज्ञान। ये हिंदी की बुक है जिसमें हिंदी की सभी मात्राएं बहुत ही अच्छे तरीके से दी हुई हैं। इसकी ऑलरेडी मैं एक फुल रिव्यू वीडियो भी कर चुकी हूँ, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अगर आपके, आपका बच्चा हिंदी सीख रहा है या आप भी हिंदी सीख रहे हैं तो उसके लिए ये बुक बहुत अच्छी है, बहुत परफेक्ट बुक है। इसमें सभी मात्राएं दी हुई हैं, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, सभी मात्राएं दी हुई हैं। हर एक मात्रा का एक डिफरेंट चैप्टर दिया गया है।
सबसे पहले
यहाँ स्वर और व्यंजन दिए गए हैं। एंड जैसे आप देख सकते हैं आ की मात्रा यहाँ से स्टार्ट होता है फर्स्ट चैप्टर आ की मात्रा का, तो उससे रिलेटेड पिक्चर्स हैं। दो वर्णों वाले शब्द हैं आ की मात्रा के, ये भी दो वर्णों वाले, तीन वर्णों वाले शब्द, चार वर्णों वाले शब्द, दो शब्दों वाले वाक्य, तीन शब्दों वाले वाक्य। मीनिंग जब बच्चा अक्ष यहाँ से शब्द पढ़ना स्टार्ट कर देगा उसके बाद उन्हीं शब्दों को मिला के वाक्य सेंटेंसेस बनाए गए हैं।
चार शब्दों वाले वाक्य, एंड then उससे रिलेटेड एक्टिविटी दी गई है। उसी चैप्टर की आ की मात्रा की एक्टिविटी है, मैचिंग है, यहाँ पे उसको अपनी खुद से नए नए शब्द बनाने हैं। तो इस तरह से ये पूरी एक्टिविटी दी गई है। सेम इसी तरह से ई की मात्रा है, तो ई की मात्रा से रिलेटेड चैप्टर शुरू हुआ है। दो वर्णों वाले शब्द, तीन वर्णों वाले शब्द, चार वर्णों वाले शब्द, दो शब्दों वाले वाक्य, तीन शब्दों वाले वाक्य, चार शब्दों वाले वाक्य, एंड फिर उससे रिलेटेड एक्टिविटी शीट्स आ जाएंगी जिसमें बच्चा पढ़ के क्या वहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स हैं या मैच द फॉलोइंग है, मात्राएं लगानी है, ऐसी एक्टिविटीज़ हैं। इसी तरह ई की मात्रा, इसी तरह ये पूरी बुक है जिसमें सभी मात्राएं बहुत अच्छे से कवर की गई हुई हैं। वोकेबलरी बहुत सारी है, मीनिंग स्कूल बुक्स में क्या होता है कि इतने ज़्यादा वर्ड्स हमें नहीं मिल पाते हैं, हार्डली ट्वेंटी थर्टी वर्ड्स ही उनमें होते हैं, तो लेकिन इसमें बहुत सारे शब्द दिए गए हैं हिंदी के जो आप बच्चे को करवा सकते हैं एंड डिक्टेशन देने के लिए भी बच्चे के लिए बहुत अच्छी है। नेक्स्ट बुक है इसी में spelling success, grade one and grade two के लिए ये बुक है Spelling Success. ये बुक इंग्लिश की Spellings से रिलेटेड है और बहुत ही अच्छी बुक है। इसमें भी बहुत अच्छे से Spellings पैटर्न्स को एक्सप्लेन किया गया है, Spellings की लिस्ट दी गई है जो बच्चे को आनी चाहिए Grade-1 और Grade-2 में, और बहुत हेल्पफुल है बच्चे को रीडिंग एंड Spellings सिखाने के लिए। तो Spelling Success इस तरह से है। तो शुरू में यहाँ पे बेसिक वर्ड, जिन्हें हम Sight Words बोलते हैं, बेसिक वर्ड्स यहाँ पे दिए गए हैं। देन साउंड्स दी गई हैं सभी लेटर साउंड्स, और उस ए जैसे लाइक ए है यहाँ पे, तो ए की कितनी साउंड्स हैं वहाँ पे बताया गया है। A has four common sounds, कौन कौन सी किस तरह से हम यूज़ करते हैं वो दिया गया है। B C D E F, इसी तरह से सभी अल्फ़ाबेट्स की साउंड्स बताई गई हैं। देन टू लेटर जब कंबाइन होते हैं उनकी साउंड किस तरह से होती है वो बताई गई है यहाँ पे सारी, ये सभी। तो शुरू में यहाँ पे ये सभी साउंड्स ही बताई गई हैं पहले, और उसके बाद स्टार्ट होती हैं Spellings की लिस्ट। यहाँ पे Spellings लिस्ट है लाइक ए से रिलेटेड बी सी डी, तो ये like C B C words and जो Sight Words हैं उनकी मिक्स एक लिस्ट दी गई है जो बच्चे को आनी चाहिए Grade-1 और किंडर गार्डन में बच्चे को आना चाहिए ये Spellings. इसी तरह से है ये आगे नेक्स्ट, और उसके बाद आ जाती हैं इससे रिलेटेड वर्कशीट, जैसे circle the picture that begin with G, G और ग साउंड से कौन सी पिक्चर स्टार्ट होती है उस पर बच्चे को सर्कल या टिक करना है। इसी तरह से नेक्स्ट है साउंड के लिए, तो ये सब आगे एक्टिविटीज़ आ जाएंगी, वर्कशीट्स आ जाएंगी बच्चे के लिए। Look at the word in each box, write the correct word beside each picture. अब पिक्चर से रिलेटेड उसे एक करेक्ट वर्ड यहाँ पे राइट करना है, जो कि सीवीसी वर्ड्स हमने बच्चे को करवाए होते हैं या शॉर्ट वोवल हमने बच्चे को करवाए होते हैं, उसी से रिलेटेड आएंगी। इसी तरह से यहाँ पे है।
Circle the word that does not begin with the same letter. अब यहाँ पे कौन सा ऐसा है जो सेम लेटर से बिगिन नहीं हो रहा, जैसे ये एम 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 से हो रहा है लेकिन ये टी से हो रहा है, तो ऑड वन आउट जिस तरह से होता है उस तरह की एक्टिविटी है। बच्चे को यहाँ पे साउंड खुद आइडेंटिफाई करनी है कौन सी साउंड आएगी पिक्चर के अकॉर्डिंग। तो ये भी बहुत अच्छी बुक है जिसमें वर्कशीट्स ऑलरेडी दी हुई हैं। काफ़ी सारे पेरेंट्स हैं जो वर्क, वर्किंग हैं, मदर्स वर्किंग हैं, इतना टाइम नहीं होता कि बच्चे के लिए हम प्रॉपर वर्कशीट्स बना सकें, तो उनके लिए ये बुक बेस्ट है। इस तरह से सारी वर्कशीट्स में दी हुई हैं इसके अंदर। इसी तरह नेक्स्ट आ जाएगा देन क्लास टू के लिए useful spelling list for class two, like ऊ लॉन्ग साउंड, ऊ शॉर्ट साउंड, ई, ई मैजिक ई वाली वर्ड्स आ जाएंगे। तो ये सभी वर्ड्स हैं विद उसका एक स्मॉल डिस्क्रिप्शन दिया गया है और like beginning sound, beginning blends जिसे हम कहते हैं, फ्ल, फ्ल एग, फ्ल एट, क्ल, फ्ल, ग्र, ड्र, तो सभी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। देन उससे रिलेटेड एक्टिविटीज शीट्स दी गई हैं, तो ये आप बच्चे के साथ कर सकते हैं। इसी तरह ये पूरी कंप्लीट बुक है जिसमें different different activities, different different spelling rules and reading के लिए spellings दी गई हैं बच्चे के लिए, जो uh, धीरे धीरे करके आप बच्चे के साथ इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उन्हें सिखा सकते हैं। तो ये थी हमारी third book spelling success. Next आ जाती है general knowledge for class one. ये ओलंपियाड की बुक है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि अगर आप आपका बच्चा ओलंपियाड में प्रिपेयर करने वाला है तभी आप ये बुक यूज़ कर सकते हैं। ये जनरल नॉलेज की बुक है जिसमें बहुत ही अच्छे तरीके से हर चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है। जैसे कि इसमें फर्स्ट आ जाता है, फर्स्ट चैप्टर आ जाता है me and other in my world. तो इसके अंदर आ जाता है पहले अपने बारे में, अबाउट मी, हमारे पूरे बॉडी के बारे में आ जाता है, उसके रिलेटेड पार्ट्स के बारे में बताया गया है। ये सभी सेंस ऑर्गन्स, हॉबीज़, क्या क्या हॉबीज़ हो सकती हैं एक ह्यूमन बीइंग की, लाइक्स एंड डिसलाइक्स हो सकते हैं, हमारी क्या नीड्स हैं, फूड, किस किस टाइप के हाउसेज होते हैं हमारे, क्लोथ्स, ये सभी नीड्स में आ जाएगा कि एक ह्यूमन की क्या क्या नीड्स हैं, फैमिली, कितने टाइप की फैमिलीज़ हैं, क्या क्या फैमिलीज़ हैं, एंड फैमिली में कौन सा मेंबर क्या क्या करता है, ये सभी लिस्ट दिया गया है इसमें। माई सराउंडिंग जिसमें कि कम्युनिटी हेल्पर्स आ गए, नेबरहुड, ये सारी डिटेल्स हैं। और इसी से रिलेटेड फिर एमसीक्यूज दिए गए हैं, like which of the following fruit you can eat only after peeling. अब बच्चा सोचेगा कि पील करने के बाद कौन सा ऐसा फ्रूट है जो हम ओनली पील करने के बाद ही खा सकते हैं, तो पिक्चर दी गई है, बच्चे को खुद सोच के उसको सर्कल करना है। एंड इससे इसकी सभी आंसर्स, कीवर्ड्स भी पीछे दिए गए हैं। इस तरह से आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो ये है इसका फर्स्ट चैप्टर। इसी तरह से है चैप्टर नंबर टू।
प्लांट्स एंड एनिमल्स, इसमें सारा प्लांट्स और एनिमल से रिलेटेड चैप्टर है। तो ऐसा नहीं है कि बच्चा ओलंपियाड कर रहा है आप तभी कर सकते हैं, आप नॉर्मल भी बच्चे को इसमें से करवा सकते हैं घर पे बिठा के। अगर आप चाहते हैं उसको कुछ जनरल नॉलेज से रिलेटेड कोई बुक लेनी है तो this is the best book for class. आप इसे फॉर क्लास वन और क्लास टू दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं अगर आपका बच्चा ओलंपियाड प्रिपेयर नहीं कर रहा है तब। और अगर ओलंपियाड प्रिपेयर कर रहा है तो क्लास टू की इसकी एक डिफरेंट बुक आती है। Animal and their houses, animal और उनके हाउसेज, कौन सा एनिमल किस हाउस में रहता है, किस टाइप के हाउस में रहता है, animal and their young ones, animal and their sounds, group of animals को क्या कहते हैं, लाइक लायन है, लायन का जो ग्रुप होता है उसको आप क्या बोलते हैं, बी के ग्रुप को क्या बोलते हैं, एंट के ग्रुप को क्या बोलते हैं। तो ये डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं। देन उसी से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चंस आ जाएंगे। देन थर्ड चैप्टर है अर्थ एंड इट्स एनवायरनमेंट, इसमें सारा अर्थ और उसके एनवायरनमेंट के बारे में बताया गया है। इसी तरह से करंट अफेयर का चैप्टर है एक, our country and the world, country और वर्ल्ड के बारे में सारे फेस्टिवल्स के बारे में बताया गया है, हमारे मिनिस्टर्स कौन कौन थे उसके बारे में बताया गया है, फेमस uh, मॉन्यूमेंट्स के बारे में डिटेल है, हमारे नेशनल सिंबल्स के बारे में, फेमस डांस कौन कौन से हैं, फ्लैग्स दिए गए हैं कंट्री के। तो ये बहुत अच्छी बुक लगी मुझे, मैंने इसलिए ली है अपने बेटे के लिए कि वो उसको ओलंपियाड में भी हेल्प करेगा और ओलंपियाड के अलावा भी हम इसमें से काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम सीख सकते हैं और बच्चों को भी सिखा सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है very first sight word and sentences. ये बुक काफ़ी फेमस है, आप में से हो सकता है बहुत से पेरेंट्स के पास, मदर्स के पास, किड्स के पास ये बुक हो और बहुत ही अच्छी बुक है। बच्चे को रीडिंग स्टार्ट करवाने के लिए, बच्चे को साइट वर्ड्स के साथ इंट्रोड्यूस करने के लिए बहुत ही बेस्ट बुक है। ये level one and level two, two levels में ये बुक आती है। आप लेवल वन के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा यूकेजी में है तो आप लेवल वन से स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें बहुत ही ईजीली यहाँ पे पूरा कंटेंट दिया गया है। इस बुक में 55 Sight Words हैं एंड हर एक साइट वर्ड को बहुत अच्छी तरीके से, बहुत ईजी तरीके से बच्चे को एक्सप्लेन किया गया है। लाइक दिस इज आई, तो बच्चे को रीड करना है आई स्लीप। बच्चे को रीडिंग नहीं भी आती है, स्लीप स्केट ये नहीं भी पढ़ पा रहा है, लेकिन बच्चा पिक्चर देख के आइडेंटिफाई कर सकता है कि यहाँ पे इस पिक्चर में क्या हो रहा है। इसी तरह से आई, आई के बाद नेक्स्ट आ जाता है लाइक, तो आई कर लिया है तो आई को अगेन यहाँ यूज किया गया है, I like pizza, I like eggs. इस तरह से आई एंड लाइक यहाँ पे हो गया। Then my, I like my dog, I like my car. Reading नहीं, कुछ तो यहाँ पे सीवीसी वर्ड्स हैं जो बच्चा रीड कर लेता है, लेकिन जो वर्ड्स बच्चा रीड नहीं कर पा रहा है उसके लिए उन्होंने पिक्चर्स भी दी गई हैं। तो ये बहुत अच्छी बुक है, आप इसे यूकेजी के किड्स के साथ इंट्रोड्यूस कर सकते हैं और रीडिंग सिखाने के लिए बेस्ट बुक है अभी तक की। ये है लेवल वन एंड इसी तरह लेवल टू आ जाता है। लेवल टू में भी यहाँ पे 55 जो है Sight Words हैं जो बच्चा सीख सकता है। बेसिकली ये जो बुक्स हैं बच्चे को रीडिंग एंड Sight Words के साथ इंट्रोड्यूस करने के लिए हैं कि Sight Words को बच्चे को कैसे सिखाने हैं, किस तरह से बच्चा रीडिंग स्टार्ट करेगा स्मॉल स्मॉल सेंटेंसेस के साथ, देन लॉन्ग सेंटेंसेस आ जाएंगे, वही वर्ड्स जो वो ऑलरेडी पढ़ चुका है उन्हीं को किस तरह से यूज़ करना है। तो ये कुछ बुक्स थी जो मैं यूज़ करती हूँ अपने बेटे के लिए, जिसमें कि जीके है, इंग्लिश, हिंदी, इंग्लिश की रीडिंग से रिलेटेड एंड Maths से रिलेटेड बुक है। तो ये सभी बुक्स मेरे और मेरे बेटे को बहुत हेल्पफुल रही हैं लास्ट कुछ ईयर्स से, एंड आई होप आपको भी आपके किड्स के साथ ये बुक्स हेल्पफुल रहें। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, आपको इसमें दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। Thank you very much.